जय भैरव बाबा की जय भोलेनाथ। मेरे प्रिय दर्शकों, सावन में घर ले आए शिवजी की ये पांच प्रिय चीजें, मनोकामनाएं पूरी होने के साथ होगी तरक्की ही तरक्की आपकी। कहते हैं हिंदू धर्म में सावन महीने का विशेष महत्व माना जाता है। मानता है कि यह भगवान शिव का प्रिय महीना है। इस महीने में भगवान शिव की विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है और मानता है कि ऐसा करने से भोले भक्त की मनोकामनाएं पूरी होती है और जीवन सुखमय होता है। इस दौरान शिव भक्ति से जुड़ी कुछ चीज़ों को लाना भी अच्छा माना जाता है। इससे परिवार में खुशियाँ आती है और आर्थिक दिक्कतें दूर होती है। रुद्राक्ष रुद्राक्ष को भगवान शिव का अंश माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार महादेव के जहाँ जहाँ आंसू गिरे थे वहाँ पर रुद्राक्ष पैदा हुआ और इसको घर में लाना बहुत शुभ होता है। चांदी या तांबे का त्रिशूल शिव जी के हाथ में त्रिशूल नजर आता है और ये भी मानता है कि सावन में घर में चांदी या तांबे का त्रिशूल लाने से भोलेनाथ प्रसन्न होते हैं। इससे पूजा घर में रखने से मतलब भगवान की कृपा, भोलेनाथ की कृपा आपके ऊपर बरसती है। गंगा जल, सावन के महीने में भोले के भगत कावड़िए गंगा जल लाकर भोलेनाथ पर जल चढ़ाते हैं। सावन के महीने में गंगा जल को घर में लाना बहुत शुभ माना जाता है। इससे महादेव की विशेष कृपा आपके घर पर बरसती है। भस्म, भगवान शिव की भस्म प्रिय मानी जाती है। सावन में इसे शिवजी पर चढ़ाने चाहिए। ऐसा करने से महादेव प्रसन्न होते हैं और सावन में घर में शमशान की भस्म लाकर रखनी चाहिए। इससे सुख समृद्धि की प्राप्ति होती है। नाग नागिन का जोड़ा, आपने देखा होगा कि महादेव के गले में नाग आभूषण की तरह शोभायमान नजर आते हैं। मानता है कि घर में नाग नागिन का जोड़ा रखना फलदायी माना जाता है। इसे घर के मुख्य गेट के नीचे दबा देने से बिगड़े हुए काम भी बनते हैं और घर में धन दौलत में इजाफा होता है। तो मेरे प्रिय दर्शकों, मैंने आपको बताया सावन के महीने में ये पांच चीज़ें आप अपने घर में ज़रूर ले आइए। आपके घर पर भोलेनाथ की कृपा बनी रहेगी, किसी प्रकार की नेगेटिविटी आपके घर पे नहीं रहेगी। और अगली वीडियो में कुछ विशेष चीज़ आपको बताने वाला हूँ, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुँच जाए। जय भोलेनाथ।